ताजा तर्न खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें क्या कोई खुद ही अपना गला काट सकता है तो आप कहेंगे नहीं मगर एक बेक्ति ने छूरी से खुद ही अपना गला काटने की कोशिस की जिसमें ये बेक्ति घायल हो गया है ये घटना दहिसा रोट पेट्रोल पंप के पास 14 अगस्ट को हुई शेर बहादूर जंग बहादूर 32 वर्षिये जो मूल रूप से नेपाल का रहने वाला है जानकारी के मुताबिक शेर बहादूर के दोस्त अकसर उसे मजाकिया तौर पर चिरहते थे जिसकी वजह से नाराज होकर शेर बहादूर ने बाजार में ही एक पान की दुकान से छूरी उठा ली और खुद अपना गला काटने लगा शोर मचाने के बाद उस विक्त को दुकान से दूर किया गया इसकी जानकारी पुलिस को दी गई पुलिस ने उसे नस्दी की अस्पताल में उपचार के लिए भेजा है कि वाज आउट अप डेंजर और नाउनित हॉस्पेटल में उस पे ट्रेटमेंट करके उसको छोड़ा गया वो पुछ नस्दी में था यूस पंजम सम्थिंग एंड वो डिप्रेशन में था पुलिस उप्डिरिक्षक एम मुजावर ने बताया है कि नेपाल के रहने वाले इस बेक्ति ने गला रेत कर आत्मात्या करने की कोशिस की मगर अभी वो खत्रे से बाहर है जिसे इलाज के बाद डिस्चार्ज कर दिया गया है तो तमाम ख़बरों को जाने के लिए देखते रहे हैं प्रहाँ टेंग